हेलो गाई, वेलकाम बेक टो माई चैनल, आज मैं फिर हाज रहे हो एक नए वीडियो के सरा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी 3-phase transformer का full load current कैसे निकालते हैं तो आज के वीडियो में हम ये सीखेंगे, इसे पहले मनें आप एक thumbnail जो share कर रहा हूँ इसमें इस वीडियो में जाएं और चेक करें कि हमने कैसे starting current, यानि कि 3-phase induction motor का starting current कैसे निकालें full load current कैसे निकाला, no load current कैसे निकाला, ये सारे जानकारी आप इस वीडियो में यानि कि मेरे चैनल का माईद्यम से जाकर आप इसमें देख सकते हैं फिलहाल मैं आप चलता हूँ topic यानि कि जो मैं आज transformer का full load current निकालना, इसके लिए मैंने 1000 kVA का transformer लिया है इससे पहले इस channel में जो नए है, please subscribe my channel and press the bell icon इससे आपको electrical की जानकारी and video मिलेगा, साथी साथ technical video आपको मिलता रहेगा तो आज हम 1000 kVA transformer का full load current निकालेंगे तो सबसे पहले kVA को VA में change करने के लिए 1000 से multiple करेंगे तो जैसे कि देख पार है 1000 kVA is equal to 1000 into 1000 1000 का मतलब जो k के बदले में 1000 हमने डाला अभी हम formula चलते हैं, VA is equal to root 3 into 415 into i यानि कि जो हमने voltage लिया है 415 voltage यह आप transformer का name plate में देख सकते हैं या तो फिर transformer के line voltage में check करके आप पता कर सकते हैं कि आपका line voltage कितना है तो फिलाल हमने 415 voltage लिया है और i हमको निकालना इसलिए i को मने i में लिखा है अब i is equal to 1000 into 1000 whole divided by root 3 into 415 मने लिया और 1000 into 1000 multiple किये तो 3 and 30 यानिके total 60 हो गया whole divided by root 3 का जो value होता है 1.732 multiple by 415 volt now i is equal to 1 and 60 whole divided by 718.78 अगर इसको हम divide करते हैं तो divide करने के बाद 1391.25 amps current मेरा full load current आया but हम इतना full load current कभी भी हम transformer में add ने कर सकते हैं यानि कि 100% हम कभी भी connection ने कर सकते हैं इसके लिए हम कभी भी full load current का 75% ही हम इसका calculate करेंगे यानि कि load में connect करेंगे तो calculate करने के बाद आया 1044 amps यह मेरा 1044 amps यह maximum current इस transformer से ले सकते हैं यानि कि जो 13.95 का 75% हुआ थैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आयाएगा फिर मिलते एक नए टॉपिक एक नए वीडियो के साथ थैंक्यू फॉर वाचिंग